हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको बोट नेक की कटिंग सिलाई दोनों सिखाएँगे और ये डिजाइनर बोट नेक होगा। कुर्ती की कटिंग कर ली है, कुर्ती की कटिंग करना नहीं आता है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, आप देख लीजिए। तो जिसके लिए आप डोरी का यूज़ कर सकती हैं या फिर आप जो भी आपके पास मतलब ये इस तरीके की लेस हो आप उसका भी यूज़ कर सकती हैं। तो मैंने ये लेस ली है, ये छोटे पम पम वाली लेस है, हम इसका यूज़ करेंगे इसमें। तो हमने जो इसकी चौड़ाई ली है वो साढ़े बारह इंच ली है बुकरम की चौड़ाई, ये पेपर पेस्टिंग है चिपकाने वाली, और लंबाई हमने आठ इंच ली है। सबसे पहले गले की चौड़ाई के लिए निशान लगाएँगे चार इंच पे। अगर आप ज़्यादा पतले हो तो आप इसकी यहाँ पे साढ़े तीन इंच रखें। अब यहाँ पे हम जो लंबाई लेंगे वो भी हम चार इंच ही लेंगे और इस तरीके से एक बॉक्स बना देंगे। ये देखिए यहाँ से और यहाँ तक सीधा करके एक बॉक्स बना देंगे। और अब इसमें हम शेप दे देंगे बोट नेक की। इसकी शेप बिल्कुल गोल नहीं होती है, ये हल्की सी आ, मतलब शेप यू शेप जैसी होती है। तो यहाँ से हमने हल्की सी शेप दे ली है। तो हमने देखिए कटिंग कर ली है। अब हम इसकी कटिंग करने के बाद जो इसका दूसरा पार्ट होगा उसकी भी कटिंग कर लेंगे। तो साइड से बुकरम को रख लेंगे और इसी को रख के, क्योंकि इसके दोनों गले सेम ही होते हैं, बैक का भी और फ्रंट का भी। आप चाहें तो वैसे थोड़ा बहुत कम करके ले सकती हैं, लेकिन इसकी चौड़ाई ज़्यादा नहीं है, ये एकदम सही है इसकी चौड़ाई। अगर आप बोट नेक की लंबाई बढ़ाना चाहती हैं तो आप बढ़ा सकती हैं। जैसे मैंने चार लिया है तो आप साढ़े पाँच तक ले सकती हैं, लेकिन उससे ज़्यादा ना लें, क्योंकि ऊपर से भी चौड़ाई बढ़ती है। अगर नीचे से चौड़ाई बढ़ाएँगे तो कंधा गिरेगा। तो इसको हमने प्रेस कर लिया है, ये देखिए अच्छे से प्रेस कर लिया है। अब जो हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक रखा है आधा इंच के बराबर, अब उस फैब्रिक को हम पूरे को उल्टी साइड को मोड़ देंगे। जैसे कि हमने उल्टी साइड को ही प्रेस कर रखी है इस कपड़े के ऊपर, और ऐसे रखेंगे और बस इसको फोल्ड कर देंगे। तो देखिए हमने पूरा कपड़ा फोल्ड कर लिया है। अब इसका सेंटर कर लेते हैं हम, यहाँ से रखेंगे इसको और बीच सेंटर में एक निशान लगा देंगे। इससे क्या होता है कि जब हम गला बनाते हैं तो हमारा गला टेढ़ा नहीं होता है, वो एकदम बराबर रहता है। अब यहाँ पे हम छोटा सा कट लगा देंगे और सेम हमें अपनी कुर्ती में करना है। तो कुर्ती के लिए भी हम इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे इसको, जो हमारा बैक पार्ट है या फ्रंट है, जो भी आप पहले बनाना चाहती हैं। तो फ्रंट पार्ट लिया है हमने और उसका भी हमने सेंटर कर लिया है। और देखिए इसको हम उल्टी साइड को रखेंगे और सीधी साइड को पलटेंगे। वो इसलिए करेंगे क्योंकि हम इसमें जो डिजाइन बनाएँगे उसके लिए हम इसको इस तरीके से बना रहे हैं। सिलाई लगा देंगे। अब सिलाई लगाने के बाद अब इसको हम ऐसे सिल देंगे। ये देखिए यहाँ से बस हमें ऐसे सिलाई लगा देनी है इसमें चारों तरफ को।
जैसे हम गले की सिलाई लगाते हैं। धागे को कट कर देंगे। अब हम दूसरी साइड से भी हम इसी तरीके से सिल देंगे। जैसे आधा तो मैंने सिल लिया है, अब जो इसका आधा पार्ट बचा है उसको भी हम ऐसे ही सिलेंगे। तो ये हमने सिलाई कर दिया है आधा पार्ट भी अपना। ये देखिए बराबर करके सिलाई कर रहे हैं। अब जो यहाँ से सिलने के बाद अब एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम यहाँ से कटिंग कर देंगे। ये देखिए यहाँ से हम पूरा कट कर देंगे इसे। और जैसे ये गला बना रहे हैं, लेकिन आगे का गला डिजाइन में होगा, पीछे का गला सिंपल ही होगा, उसको तो बस पलटना है। उसे आप उल्टी साइड को भी पलट सकती हैं। जैसे मैं इसे तो डिजाइन में डिजाइन बना रही हूँ इसमें, तो इसे मैं सीधी साइड को पलट रही हूँ, उसको आप उल्टी साइड को पलट के भी बना सकती हैं। तो इस तरीके से हम इसे सीधी साइड को कर लेंगे। तो देखिए हमने अच्छे से सीधी साइड को इसे पलट लेना है। अब जो हमने इसके ऊपर सिलाई लगाई थी उसे हम बाद में निकाल देंगे। तो इस तरीके से अच्छे से सेट कर लिया है हमने इसे। अब हम क्या करेंगे कि जो हमने आपको लेस दिखाई थी ये वाली, इसके हम पीस कट कर लेंगे। ये हम डेढ़ से दो इंच के पीस कट करेंगे। इस तरीके से देखिए आएगी ये। और इस लेस को कट करने के बाद हम इसको जो हमने अभी सिलाई नहीं लगाई है, सिर्फ हमने इसको पलटा है। ये सिलाई हमने इसलिए नहीं लगाई है क्योंकि हम इसे जब पलट देंगे, सिलाई लगा देंगे तो फिर इनके लूप्स के लिए हमें जगह नहीं मिलेगी, तो उसके बाद ही हम सिलाई लगाएंगे लूप्स लगाते टाइम। तो इस तरीके से मैं दो दो इंच के लूप्स कट कर रही हूँ, इस तरीके से आएंगे। ये देखिए अब हम क्या करेंगे, ये हमने बहुत सारे लूप्स कट कर लिए हैं, आप देख सकती हैं। अब हम इनको इस तरीके से रख लेंगे। ये देखिए यहाँ से रख के और सिलाई लगा देंगे। मैं ऊपर से छोड़ दूंगी करीबन आधा एक इंच के बराबर, वहाँ से हम अपना शोल्डर जोड़ेंगे, तो उतना छोड़ के तब हम लगाएंगे इसको। हम करीबन आधा आधा इंच के बराबर दबाएंगे लूप्स को अंदर, डेढ़ इंच के रह जाएंगे। जैसे दो इंच के मैंने कट किए हैं तो आधा इंच दब जाएंगे, तो ये डेढ़ इंच के रह जाएंगे। और देखिए आप डिस्टेंस आप अपने हिसाब से दे सकती हैं, जैसे कि मैं इसमें ज़्यादा डिस्टेंस नहीं दूंगी, मैं इनको पास पास ही रखूंगी, मतलब थोड़ा थोड़ा बहुत भी आप दे सकती हैं, जैसे कि आधा इंच के बराबर, क्वार्टर इंच के बराबर, लेकिन मैंने इतना नहीं दिया है। लेकिन लूप्स की जो लंबाई है वो बराबर ही होनी चाहिए आपकी। तो आप देख सकती हैं मैं किस तरीके से लगा रही हूँ। मैंने लंबाई बिल्कुल बराबर रखी है इनकी, और ये बहुत अच्छा लुक आता है। आप कोई और लेस से भी इनको बना सकती हैं। तो यहाँ से भी हम ऐसे ही बनाएंगे। ये देखिए बिल्कुल बहुत सिंपल है इनको बनाना और बहुत आसान भी।
तो यहाँ से देखिए मैंने पूरे में ये बना लिए हैं, आप देख सकती हैं। और अब मेरा ये गला भी सिल गया है। अब हम क्या करेंगे कि अंदर की साइड को इसको लेस को इस तरीके से लगा देंगे। यहाँ से रखना है इसको नीचे से और बस जो ये छोटे छोटे पॉम पॉम दिख रहे हैं यही दिखने चाहिए। इस तरीके की लेस भी मिलती है, इनको पॉम पॉम लेस कह के मांगते हैं हम। जैसे कहीं शॉप से अगर आपको ख़रीदना हो तो यही आपको बोलना है कि पॉम पॉम वाली लेस दे दो, तो वो आपको हर तरीके की लेस दिखा देंगे। तो यहाँ से देखिए अब हमें इनमें मोती लगाने हैं, तो वो कैसे लगाने हैं वो आपको देखना होगा। जैसे मैंने कुछ में लगा लिए हैं, कुछ में अभी बाकी हैं। तो आपको मोती लेना है, जितना भी मतलब ज़्यादा छोटा नहीं चलेगा इसमें, छोटा चलेगा तो फिर वो थोड़ा सा आपका ये गैप दिखाई देगा। तो मैंने थोड़ा सा मोटा मीडियम मोती लिया है। अब मोती लेंगे और उसको इस तरीके से रख लेंगे हम। ये देखिए यहाँ से रखने के बाद अब सिलाई सुई को हम नीचे से निकालेंगे, ठीक है। नीचे से निकालने के बाद फिर से ऊपर की साइड निकालेंगे और यहाँ से होल में से निकाल के इसको और यहाँ से जो हमने ये लूप्स लगाई हैं इनके अंदर से ऐसे कर देंगे ताकि इसमें, और मैंने वाइट कलर का धागा इसलिए ही लिया है क्योंकि इसमें ये वाइट कलर का कुर्ता है तो इसमें थोड़ा सा डिजाइन दिखे इसका भी, इसलिए मैंने वाइट कलर का धागा लिया है। सेम हम दूसरे में करेंगे। तो देखिए मोती लगाने का तरीका सब में सेम ही होगा। तो मैंने गला बना लिया है, आप देख सकती हैं बड़ा सुंदर लग रहा है बनने के बाद में। बैक गला इसका सिंपल ही बनेगा, उसमें आपको डिज़ाइन लगाने की ज़रूरत नहीं है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये बोट नेक ज़रूर पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। फिर भी कहीं पे कोई डाउट होता है तो आप मुझे बताइएगा, और आप मुझे Instagram फेसबुक पे भी फॉलो कर सकती हैं, उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।